नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने सफ़ेद कंडेल का पौधा लेकर आया हूँ, पेड़ लेकर आया हूँ। और आज मैं आपको इसी सफ़ेद कंडेल के फ़ायदे के बारे में बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, फ़ायदा जानने से पहले आप इस पेड़ को, इस वृक्ष को पहचान लीजिए कि यह दिखाई कैसा देता है, इसका फूल कैसा होता है, इसका पत्ता कैसा होता है और इसका फल कैसा होता है। तो दोस्तों, इसके फल जो है गोल गोल होते हैं और पत्ते लंबे लंबे जो आप देख रहे हैं, और फूल कुप्पी की तरह होता है जो आप देख रहे हैं। दोस्तों, यह पौधा करीबन 12 फुट से लेकर 15 फुट तक ऊंचा पाया जाता है, क्योंकि यह एक झाड़ी नुमा पौधा है, नॉर्मल पौधा है, या फिर माना जाए तो यह एक जहरीला फूल का ही पौधा है। दोस्तों, इस पेड़ के तीन प्रजाति होते हैं, तीनों के अलग अलग फूल का रंग होता है। उन्हीं फूलों के रंग से इन्हें पहचाना जाता है कि यह किस रंग का पौधा है, वृक्ष है। तो दोस्तों, सफ़ेद फूल वाला होता है जो आप देख रहे हैं, फिर उसके बाद एक लाल यानी केसरिया फूल वाला होता है, और और तीसरा जो होता है वह पीला फूल वाला होता है। दोस्तों, यह पेड़ अक्सर मंदिर के आंगन में लगाया जाता है, क्योंकि इसके फूलों को पूजा पाठ में इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पेड़ को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, सबसे पहला फायदा इसके पत्तों से निकलने वाले, इसके फल से निकलने वाले दूध का है। अगर किसी को किसी भी तरीके का विषैला कीड़ा काट ले तो इसके पत्तों से निकलने वाले दूध को विषैले कीड़े के काटे हुए स्थान पर यानी डंक मारे हुए स्थान पर इसके दूध को लगाने से जहर का असर यानी विष का असर खत्म होने लगता है। इतना फायदेमंद है यह विष को खत्म करने वाला जड़ी बूटी। अब कीड़े में कौन कौन से कीड़े काटने पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? तो हाँ दोस्तों, जैसे बर्रे है, ततैया है, मधुमक्खी है या फिर बिच्छू है। तो दोस्तों, इस तरह से कीड़ा जंतु काटने पर आप इसके पत्तों का दूध लगाएं तो बिल्कुल जहर का असर खत्म हो जाएगा और उस जगह पर सूजन भी नहीं पड़ेगा, जलन भी नहीं होगा। इतना फायदेमंद है यह कंडेल का दूध। दोस्तों, इसके और भी प्रजाति हैं, लेकिन उसे कनेर कहा जाता है। जैसे कि बहुत से लोग कहते हैं कि कनेर कनेर कनेर, एक्चुअली यह कनेर नहीं है, यह कंडेल है। कनेर एक अलग प्रजाति का पौधा होता है, वो पौधा मैं आपको दिखाऊंगा या फिर आप पहले भी देख चुके हैं। उसके भी बहुत सारे प्रजाति होते हैं और अलग-अलग फूल होते हैं, उसके फल ही लंबे लंबे होते हैं कनेर के, और ये जो कंडेल है इसका फल गोल गोल होता है। तो दोनों पौधे में डिफरेंस है, लेकिन बहुत से लोग कनेर कनेर कहते हैं, तो एक्चुअली इसका असली नाम कंडेल है।
तो दोस्तों, त्वचा के लिए यह बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी माना जाता है। अब रह गया अगर किसी को दाद, खाज, खुजली, एक्जिमा, अकवत, अपरस किसी भी प्रकार का त्वचा रोग हो तो आप इसके पत्तों को पीस कर उस जगह पर लेप कर सकते हैं या फिर इसके दूध को भी निकाल कर उस जगह पर लगा सकते हैं तो त्वचा रोग धीरे धीरे नष्ट हो जाए कुछ दिनों के अंदर। इतना फ़ायदेमंद होता है या त्वचा रोग के लिए भी। अब दोस्तों, इसके और भी फ़ायदे हैं। जैसे मान लीजिए बालों में एक रोग होता है चटनिया और दूसरा रोग होता है खौड़ा। खौड़ा अक्सर जानवरों में पाया जाता है, जैसे डॉग या बिल्ली वगैरह हुआ उसमें। लेकिन कभी कभी इंसानों को भी हो जाता है खौड़ा रोग बालों में। उसमें होता क्या है, बाल जो है उड़ जाता है और बाल के नीचे का जो त्वचा है वह मोटा मोटा हो जाता है और पपड़ी जैसा, पापड़ जैसा फटने लगता है। उस रोग को खौड़ा कहा जाता है। तो उस खौड़ा रोग में भी आप इसके दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, फ़ायदेमंद है। और हाँ दोस्तों, चटनिया रोग, वो रोग कैसा होता है? चटनिया रोग में उसमें भी बाल उड़ जाता है और बाल उड़ने के बाद थोड़ा इधर से बाल उड़ेगा, थोड़ा इधर से उड़ेगा, थोड़ा इधर से उड़ेगा, इस तरह से बाल के चारों तरफ़ थोड़ा थोड़ा उड़ेंगे और जहाँ से वह बाल उड़ेगा उस जगह पे चिकनापन आ जाता है। यह चटनिया का पहचान है, चमकीला त्वचा हो जाएगा। तो खौड़ा रोग और चटनिया रोग दोनों में डिफरेंस है। खौड़ा रोग में त्वचा मोटा हो जाता है, बाल का ही रोग है, और चटनिया रोग में त्वचा पतला हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, चमकीला हो जाता है। तो आप दोनों रोग पर इसका उपयोग कर सकते हैं, इतना फ़ायदेमंद है यह बाल रोगों के लिए। अब रह गया, अगर डेंड्रफ रूसी जुआ है तो आप इसके पत्तों का रस निकाल कर बाल के जड़ में अगर रगड़ते हैं तो वह जुआ, डेंड्रफ, रूसी भी मर जाएगा, क्योंकि यह एक विषैला पौधा है, विषनाशक भी है। कहते हैं ना दोस्तों, जहर को जहर ही मारता है, तो उसी तरीके से भले या जहरीला हुआ तो क्या हुआ, लेकिन जहर को मारना इसका काम है। इस पौधे के अंदर जहर को मारने का क्षमता है। तो दोस्तों, अब हम इसके फल के फ़ायदे के बारे में जानें। तो देखिए, इसके गोल गोल जो फल दिखाई देते हैं वह जब कच्चा होता है तो हरा हरा होता है और पक जाने के बाद थोड़ा पीला हो जाता है और गुद्दादार होता है। दबाने पर अंदर एक गुठली निकलता है। वह गुठली बहुत से बच्चे लोग खेलने के रूप में इस्तेमाल भी करते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले। तो हाँ दोस्तों, इस फल या गुठली को सरसों के तेल में पकाकर जलाकर तेल बना लिया अगर जाए तो वह तेल दर्द, मोच, चोट, घुटनों के दर्द में, कमर के दर्द में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे भी आपको फ़ायदा होगा, दर्द में दर्द में तुरंत तुरंत आराम मिलेगा और सूजन को भी दूर करने की क्षमता इसके अंदर है।
जो तेल आप बनाकर तैयार करेंगे। दोस्तों, जानने की बात अब यह है कि तेल कैसे तैयार करना है, वो जान लो, वो सीख लो। जैसे मान लो एक लीटर सरसों का तेल आपने लिया और बिल्कुल शुद्ध असली सरसों का तेल लेना है, जिसे सूंघने के बाद झार आए तो उस सरसों के तेल में आप करीबन इसके फल जो है पंद्रह से बीस फल कूच कर डाल दीजिए। कूच मतलब कूट कर, तोड़ कर डाल दीजिए और उसे धीरे धीरे मीठा मीठा पकाइए। पकने के बाद जब दो तीन उबाल आए और फल जलकर काला हो जाए, तब समझ जाना कि फल का रस जो है तेल के अंदर उतर गया। तब उस तेल को आप छान कर बोतल में भर कर रख लीजिए और फिर जहाँ भी दर्द हो लगाइए, मसाज कीजिए। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक।